I know कि इस वीडियो को तीन लोग देखने वाले हैं। सबसे पहले जिन लोगों ने Paytm stock को एकदम टॉप पे बाय किया हुआ है और अभी वो वेट कर रहे हैं कि कब Paytm का स्टॉक अपने बाइंग प्राइस पे आएगा। दूसरे जिन्होंने Paytm को बहुत ही अच्छे से गिरने के बाद नीचे बाय किया है और अभी वो एक अच्छी प्राइस ढूंढ रहे जहां पर वो अपनी पोजीशन सेल कर सकते हैं। और तीसरे जिस कैटेगरी में मैं भी आता हूं, अभी Paytm के स्टॉक पर एक बहुत ही अच्छी ट्रेडिंग के लिए और इन्वेस्टिंग के लिए अपॉर्चुनिटी बन रही है, तो क्या हमें वहां पर एंट्री लेनी चाहिए या फिर नहीं लेनी चाहिए? आपकी सारी समस्याओं का समाधान इस वीडियो में हो जाएगा, इसी वजह से ये वीडियो एंड तक देखना। सो दोस्तों, हम Paytm के वीकली टाइम फ्रेम पे आ चुके हैं और वीकली टाइम फ्रेम में यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा inverse head and shoulder pattern बन रहा है। ये एक रिवर्सल पैटर्न होता है और अभी की वीक की कैंडल आप देख सकते हो इस वाले नेकलाइन का ब्रेकआउट करने का ट्राई कर रही है और ये पैटर्न बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल पे बना है। अभी वो लेवल कौन से वो भी देख लेते हैं। सो Paytm का अगर हम पूरा चार्ट देखेंगे तो हमने सबसे पहले एक फॉल देखा, उसके बाद में यहाँ पर से रिकवरी देखी एंड अगेन हमने यहाँ पर से फॉल देखा। तो ये वाला यहाँ पर ये जो पुल बैक लग रहा था, हम क्या कर सकते हैं, फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल ले सकते हैं और इस वाले पुल बैक को एकदम बॉटम से लेके टॉप तक लगा सकते हैं और ये लेवल्स ने बहुत ही अच्छे से काम किया था। और अगर आप मुझे पहले से फॉलो करते हो तो आपको पता होगा इन्हीं लेवल्स के थ्रू मैंने थोड़ा सा आपको डायरेक्शन दिया था कि कहां पर हमें हमारा लॉस बुक कर लेना चाहिए या फिर कहां पर प्राइस सपोर्ट ले सकता है। तो फाइनली अगर आप यहां पर देखोगे प्राइस ने हमारे 1.272 पर यहां पर बहुत ही अच्छा सपोर्ट लिया हुआ है, मल्टीपल टाइम यहां पर सपोर्ट लिया हुआ है और यहीं पर वो inverse head and shoulder pattern बन रहा है। सो द क्वेश्चन is, क्या हमें यहाँ पर बाइंग के लिए एंट्री कर लेनी चाहिए? इसका आंसर आपको वीडियो के एंड में मिल जाएगा, पर अभी मैं आपको Paytm के फाइनेंशियल्स के बारे में थोड़ा सा बताना चाहूंगा। इनका हम इनकम स्टेटमेंट रीड करने वाले हैं। अभी मैं एक ट्रेडर हूं, मैं इस डाटा के ऊपर फुल्ली रिलाई नहीं करता हूं, मैं टेक्निकल चार्ट पैटर्न्स को trade करता हूं, बट यहां पर हम थोड़ा सा इनका रेफरेंस ले सकते हैं क्योंकि ये एक लॉस मेकिंग कंपनी है, हमें हमारा पैसा लूज नहीं करना है। तो सिंपल अगर हम इनका इनकम स्टेटमेंट पढ़ेंगे तो सिंपल मैं कुछ ही चीजों के ऊपर ध्यान देता हूं। सबसे पहले सेल्स, अगर इनके सेल्स के बारे में बात करेंगे तो जून 2022 में आप देख सकते हो कि ये जो नंबर है 1245, ये चेंज होकर अगर हम इनके सेल्स देखेंगे तो इनके सेल्स बहुत ही अच्छे से बढ़ चुके हैं। आपको यहाँ पर ये डेटा क्लियरली दिखाई दे रहा होगा। अभी आप इस नंबर पे भी मत ध्यान दीजिए, सिंपल आप ये ग्राफ देख सकते हो कि ये ग्राफ जिस तरीके से ऊपर जा रहा है इसका मतलब इनके सेल्स जो है वो टाइम के साथ में बहुत ही अच्छे से बढ़ रहे हैं। ये क्वार्टरली रिजल्ट्स है। अभी इनके टोटल इनकम के बारे में भी बात करेंगे तो आप देख सकते हो कि ये जो नंबर था 1346, ये चेंज होकर भी बहुत ही अच्छे से बढ़ चुका है। ये आपको यहाँ पर ग्राफ में भी दिखाई दे रहा होगा। अभी सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको यहाँ पर ये दिखाना चाहता हूँ, ये जो टोटल एक्सपेंडिचर है, ऑब्वियसली ये जो नंबर है वो इनकम से बहुत ज्यादा है, ये मैं मानता हूँ, और इसी वजह से ये एक लॉस मेकिंग कंपनी है। बट अगर हम इनके टोटल एक्सपेंडिचर पे ध्यान देंगे तो ये नंबर थोड़ा सा सिमिलर आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा। इसका मतलब मैं आपको क्या बताना चाहता हूं कि टोटल इनकम जो है वो टाइम के साथ में बहुत ही अच्छे से बढ़ रही है, बट एक्सपेंडिचर यहाँ पर कांस्टेंट है, यहाँ पर कुछ भी चेंज आपको एक्सपेंडिचर में नहीं दिख रहा होगा।
जो एक पॉजिटिव साइड है। और इसी वजह से आप नेट प्रॉफिट देखोगे तो यहाँ पर माइनस में ऑब्वियसली ये एक लॉस मेकिंग कंपनी है, बट लॉस जो है वो टाइम टू टाइम यहाँ पर कम हो रहा है। लगभग लगभग 50% लॉस यहाँ पर कम हो चुका है। मतलब 2022 में माइनस सिक्स हंड्रेड एंड ट्वेंटी एट का जो लॉस था वहां पर से उन्होंने माइनस थ्री थ्री टू के नंबर्स तक इन्होंने अपना लॉस को खींचा है। इसका मतलब आप ये ग्राफ भी देख सकते हो कि टाइम के साथ में यहाँ पर लॉस डिक्रीज हो रहा है और वो क्यों हो रहा है, टोटल इनकम यहाँ पर बढ़ रहा है पर इनका टोटल एक्सपेंडिचर एकदम कांस्टेंट है, यहाँ पर कुछ भी चेंज नहीं हुआ और इसी वजह से हमें यहाँ पर लॉस कम होता हुआ दिखाई दे रहा है। अब ये पूरा डेटा को एनालाइज करके हमें इस स्टॉक में अच्छी ग्रोथ दिखाई दे रही है, फिर भी आपको हाइयर प्रोबेबिलिटी इन्वेस्टमेंट करनी है, ज्यादा रिस्क नहीं लेना है। तो मैं आपको सिंपल सजेस्ट करना चाहूंगा कि इस साल के मतलब 2023 के सितंबर क्वार्टर के रिजल्ट्स मतलब क्वार्टर टू के रिजल्ट्स ट्वेंटिएथ ऑफ अक्टूबर को पब्लिश होने वाले, तब आप ये पूरा डेटा फिर से रीएनालाइज कर सकते हो, फिर से कंपेयर कर सकते हो और अगर ग्रोथ दिख रही है तो डिसीजन ले सकते हो। अभी फाइनेंशियल्स देखकर आपको थोड़ा सा बुलिश पर्सपेक्टिव यहाँ पर से दिख रहा होगा। अभी थोड़ा सा टेक्निकल्स के ऊपर भी बात करते कि अगर मैं एंट्री करना चाहूंगा तो मैं किस लेवल पे करना चाहूंगा, कहां पर मेरा स्टॉप लॉस रहेगा और क्या मेरे टारगेट्स रहेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं एंट्री की। तो अगर आप यहाँ पर देखोगे इस वीक की कैंडल इस ट्रेंड लाइन के ऊपर क्लोज करने का ट्राई कर रही है। ऑब्वियसली अगर ये ब्रेकआउट मुझे देखना है तो एक स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ में देखना है, मतलब इस ट्रेंड लाइन के ऊपर एक स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग में यहाँ पर देखना चाहूंगा, तभी मैं यहाँ पर इंटरेस्टेड रहूंगा। और थोड़ा सा यहाँ पर मैं वॉल्यूम को भी कंसिडर करना चाहूंगा, क्योंकि अगर आप इस पॉइंट से देखोगे प्राइस बहुत ही अच्छे से अप ट्रेंड में ऊपर बढ़ रहा है, बट वॉल्यूम जो है वो टाइम टू टाइम यहाँ पर डिक्रीज हो रहा है। यहाँ पर एक डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न बन रहा है। अभी सिंपल अगर ये कैंडल अच्छे से ब्रेकआउट दे देती है, अच्छी क्लोजिंग दे देती है, फिर भी मुझे यहाँ पर एक वॉल्यूम स्पाइक देखना है जो इस ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट करे। ये सिंपल मेरा रूल होता है जब भी मैं इस तरीके का वॉल्यूम श्रिंकेज देखता हूँ चार्ट के ऊपर। अदरवाइज ये कैंडल अगर लो वॉल्यूम के साथ में ब्रेकआउट कर देती है तो ये बहुत बड़ा इंडिकेशन हो जाएगा कि ये एक फेक ब्रेकआउट है एंड अगेन प्राइस यहाँ पर से नीचे आ सकती है। सो वॉल्यूम को कंसिडर करना इंपॉर्टेंट है। अभी बात कर लेते हैं कि अगर हम एंट्री ले लेते, अच्छे वॉल्यूम के साथ में ब्रेकआउट दे देता है, हम एंट्री भी ले लेते, तो स्टॉप लॉस कहां पर रखेंगे। तो सिंपल आप ये वाली ट्रेंड लाइन देख सकते हो, ये मेरी सपोर्ट वाली ट्रेंड लाइन है। एवरी टाइम अगर आप यहाँ पर देखोगे मार्केट यहाँ पर एवरी टाइम सपोर्ट ले रहा है, तो सिंपल मैं क्या करना चाहूंगा, जैसे ही मुझे एंट्री मिल जाती है मैं इस वाले ट्रेंड लाइन के नीचे अपना स्टॉप लॉस रखना चाहूंगा। मतलब कोई भी स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल अगर इस वाले ट्रेंड लाइन के नीचे क्लोजिंग दे देती है तो यहाँ पर मैं अपनी पोजीशन एग्जिट कर दूंगा, क्योंकि प्राइस यहाँ पर बहुत ही अच्छे से नीचे गिर सकती है। इस वाले कंडीशन में मेरा स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा। और अगर हम यहाँ पर टारगेट्स की बात करेंगे तो आप एक स्ट्रक्चर यहाँ पर एनालाइज कर सकते हो कि सिंपल प्राइस यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा फॉल दिखाया, एक हाई लगाया, उसके बाद में एक लो लगाया, यहाँ पर से हमने एक पुल बैक देखा और अभी प्राइस क्या कर रहा है, अपने प्रीवियस इंपॉर्टेंट हाई का यहाँ पर से ब्रेकआउट कर रहा है। तो सिंपल हम क्या कर सकते हैं, इस वाले फॉल को एकदम टॉप से लेके बॉटम तक फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल लगा सकते हैं। तो सिमिलरली मैं भी वही करने वाला हूँ, यहाँ पर फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल ले लेता हूँ और इस वाले फॉल को एकदम टॉप से लेके बॉटम तक कुछ इस तरीके से लगा देता हूँ। अभी सिंपल अगर हमें यहाँ पर एंट्री मिल जाती है, अभी आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस जो है वो 1.272 के ऊपर सस्टेन करने के लिए थोड़ा सा स्ट्रगल कर रहा है। अभी सिंपल यहाँ पर से मेरा एनालिसिस क्या होगा, अगर प्राइस 1.272 के ऊपर क्लोजिंग दे देता है तो यहाँ पर मेरी एंट्री ट्रिगर हो जाएगी, इस वाले ट्रेंड लाइन के नीचे मेरा स्टॉप लॉस रहेगा एंड 1.618 और 1.272 ये दो मेरे बड़े टारगेट्स रहेंगे। अभी 1.618 आप यहाँ पर स्विंग बेसिस पे या फिर पोजिशनल बेसिस पे पकड़ सकते हो, अदरवाइज अगर आपको अच्छा रिस्क टू रिवॉर्ड मिल रहा है तो इससे पहले भी आप यहाँ पर एग्जिट कर सकते हो, बट 1.618 से हमें एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। यहाँ पर मैं अपने पार्शियल पोजीशंस बुक करना चाहूंगा। So coming to the conclusion, this stock is started looking promising. ये सभी हम यहाँ पर से ये नहीं बोल सकते कि ये स्टॉक हमें यहाँ पर से मल्टी बैगर रिटर्न्स देगा या फिर नहीं, but company is actually working hard to increase their visibility. उन्होंने अपने एक्सपेंसेस को भी बहुत ही अच्छे हद तक कंट्रोल कर लिया है और मार्जिन्स भी इंक्रीज किए हैं। So as we discuss in this video, अगर मुझे एंट्री मिलती है तो मैं इंटरेस्टेड रहूंगा विद प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट। अभी ये सिर्फ एक इंफॉर्मेटिव वीडियो था, इस वजह से सिर्फ मैं बोल रहा, इस वजह से Invest मत कीजिए। आपकी स्टडी, आपके एनालिसिस भी इंपॉर्टेंट है। अगर आपके एनालिसिस मेरे एनालिसिस से मैच करती है तो ऑब्वियसली आप भी यहाँ पर Invest या फिर trade ले सकते हो। और मैं किस तरीके से अपने ट्रेड्स को प्लान करता हूँ ये सीखना है तो अभी ये वाला वीडियो देखना ना भूलिएगा। आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you very much.